हेलो जी, नमस्कार, मेरा नाम है शेफ हरपाल। सुबह उठते ही एक परेशानी सबको घेर लेती है कि आज नाश्ते में क्या बनाएं। उसका एक सोल्यूशन मैं आज आपको दे रहा हूं। एक healthy nasta बनाते हैं, पैनकेक जैसा, हिंदुस्तानियों के लिए एकदम परफेक्ट। सबसे पहले क्या करना है मैं आपको ये बताता हूँ। कुछ मल्टी फ्लावर्स लेने, अलग अलग प्रकार के आटे लेने, उससे घोल बनाते हैं। आइए, और ये सबसे पहले बेसन ले लेते हैं, ठीक है। फिर लेते हैं नाचनी का आटा। तो आधा कप बेसन, एक चौथाई कप नाचनी का आटा ये ले लें। थोड़ा सा ओट्स का आटा ले लें, ये भी एक चौथाई कप, और ज्वारी का आटा, ठीक है जी, एक चौथाई कप, सब ले लिया। और इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, एक चौथाई छोटा चम्मच, अदरक एक छोटा चम्मच चॉप्ड वाला डाल दें, हरी मिर्चें दो तीन डाल दें चॉप्ड, ज़्यादा तीखा ना हो तो बेटर। एक छोटा चम्मच जीरा का डाल लें और तीन एक बड़े चम्मच दही के डाल लें। ये लीजिए। अब थोड़ा सा पानी डाल के फेंट लेते हैं इसे। अब इसमें दो चम्मच बड़े वाले सूजी भी डाल लें, ठीक है। ये लीजिए, छोटे चम्मच से डाल रहा हूं करके ज़्यादा डल रहा है, ठीक है जी। ये मिक्स करें, साथ ही साथ थोड़ा नमक शमक भी कर लें घर पे, हैं, टने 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 टने, ठीक है। ध्यान से अपने सेहत के हिसाब से डालिएगा, ओके। थोड़ा पानी डाल लेते हैं, सेट कर लेते हैं इसको। सूजी डली है तो चिंता मत करिएगा, क्योंकि ये जो अभी पतला दिख रहा है ये गाढ़ा हो जाएगा और बैटर उत्तपम जैसा गाढ़ा होना चाहिए, ठीक है। ये आपको बता दूं, वो आप सेटिंग कर सकते हैं। पतला हो गया, सूजी है तो अभी मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये गाढ़ा हो जाएगा और बहुत सारी चीज़ें डलेंगी, इसलिए गाढ़ा भी होगा। इसको रख देते हैं दस मिनट तक अलग से। थोड़ा सा पालक काट लेते हैं, तब तक चॉप कर लेते हैं। दस बारह पत्ते ले लें पालक के, सुबह के वक्त के लिए बहुत बढ़िया है, चॉप कर लेंगे।
मेथी भी डालेंगे, थोड़ा आलू डालेंगे, थोड़ा सा गाजर ग्रेट करके डालेंगे, थोड़ी सी लौकी भी डालेंगे, ठीक है ना। अब लौकी के लिए मैं एक काम करता हूँ, थोड़ी सी लौकी लेके उसको उबाल लेते हैं, ठीक है। इसके पहले कि लौकी आपको लगे कि लौकी उबाल लें तो बेटर है। तो पैन में थोड़ा पानी डाल लेंगे, जगह बना लेते हैं, ये लौकी डाल लेते हैं इसमें। ये लीजिए, लौकी बॉयल कर लेते हैं। एक उबाल आने पे हम इसे छान लेंगे। चलिए लौकी छान लेते हैं, राइट। छोटे बोल में मैं निकाल भी लेता हूं। चलिए अब एक काम करते हैं, ये बैटर को सेट कर लेते हैं। तो पालक जो हमने चॉप की थी ये डाल लेते हैं इसमें, मेथी डाल लेते हैं थोड़ी। आप देख रहे हैं लगभग एक कप के आसपास पत्ते मेथी के, उतना ही पालक डाला है हमने। थोड़ी ये जो लौकी बॉईल की है ये डाल लेते हैं। पानी कोशिश करें कि जितना कम डले उतना अच्छा। थोड़ा प्याज डाल लेते हैं, एक छोटा प्याज चॉप, एक बहुत ही छोटी गाजर ग्रेट करके डाल लें, healthy बन रहा है। और छोटा आलू, धनिया डाल लें। अब इसको मिक्स कर लेते हैं। अब स्थिति देखेंगे क्या बनती है। ज़रूरत पड़ी तो थोड़ा सा मैं बेसन डाल लूँगा, ठीक है। अब स्थिति चेक कर लेते हैं पहले। अब ये सारी जो सब्जियां हैं मैंने डाली है, आप अपनी मनपसंद सब्जियां डाल सकते हैं। मैं सोच रहा हूं दो बड़े चम्मच बेसन के और डाल दूं, ठीक है जी। ये लीजिए, इससे थोड़ी बाइंडिंग बेटर हो जाएगी। वापस लगभग पाँच दस मिनट रखिए, उसके बाद हल्का सा सोडा डालेंगे, ऑप्शनल है आपके पास ये करना। और मैं फ्राइंग पैन भी उसको टेम्पर करके रख देता हूँ, ठीक है ना। टेम्पर करेंगे मतलब अगर आप नॉन स्टिक पैन यूज़ कर भी रहे हैं तो भी एकदम लो फ्लेम पे रखिएगा। तेल डाल लीजिएगा, ठीक है। तेल डाल के इसको थोड़ी देर घुमा लीजिए ताकि तेल अच्छी तरह से लग जाए। अब आप सोचेंगे अरे ये तो बातें कर रहे थे healthy घी और ये ते, तेल इतना नहीं डलेगा, तेल मैं निकाल लूँगा, ठीक है जी, तेल डेफिनेटली निकाल लेंगे। पैन को ढक के रख लेंगे, तेल रख लेते हैं यहाँ पे, कोई बात नहीं, और थोड़ी देर इंतज़ार करते हैं। फाइनली चुटकी भर सोडा डाल दें, बिल्कुल ऑप्शनल है, ये आपके ऊपर छोड़ देता हूँ मैं। और ये पकाने के जस्ट पहले डालिएगा, मिक्स करें, ये कर ले, ठीक है। अब थोड़ा सा पैन गर्म होता है तो हम अपना मिश्रण डालते हैं और आसपास थोड़ा तेल डाल के छोड़ दें और स्लो पे रखिएगा, ढक लीजिए, आराम से पकने दीजिए। ये मतलब आप बना के रख सकते हैं, जब लोग आए तो आप परोसते रहें। थोड़ा सा स्लो फ्लेम में करना, हाई फ्लेम में मत करिएगा, फ्लेम को मैनेज करिएगा। मैंने भी अपना इंडक्शन थोड़ा सा चालू किया, थोड़ा सा बंद किया और ये एक बार चेक कर लेते हैं। वाह, ये देखिए अच्छे से हिल रहा है, मूवमेंट हो रही है। और इसको हम अब पलटेंगे। वाह जी वाह। और वापस वही एकदम धीमे आंच पे रखा है मैंने, आप भी धीमे आंच पे रखिएगा वरना अंदर से पकेगा नहीं। अंदर से पकना बहुत ज़रूरी है, इसलिए लौकी को भी पकाया, बॉइल्ड आलू लिया है, एक मैंने गाजर जो है वो थोड़ी कच्ची रखी है, बट वो कच्ची भी खा लेते हैं, सेमी कुक्ड होगी इसके अंदर, फुल्ली कुक्ड नहीं होगी। बाकी सारी चीज़ें तो फटाक से पक जाएंगी। देखिए पालक मेथी वगैरह फट से पक जाएंगे, धीमे आंच पे पकाना है। चलिए दोनों तरफ अच्छे से पका लें। ये लीजिए, और परोसने के लिए हम तैयार हो गए हैं। बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो इसको धीरे धीरे पकाना होगा आपको, हड़बड़ी नहीं मचानी है, धीमे धीमे पकेगा। आप बेशक हाफ डन करके रख लें, ठीक है। जब सब लोग बैठे खाने के लिए तब आप दे सकते हैं। सुबह का वक्त ऐसा होता है कि घर में घमासान युद्ध चल रहा होता है, सबको लग रहा होता है कि आज खाने में क्या मिलेगा, और आपके मन में क्या चल रहा होता है कि कुछ पौष्टिक बनाया जाए। पौष्टिक बन सकता है अगर ये recipe फॉलो करेंगे तो।